अगर आप YouTube पर how to create free website लिखकर सर्च करते हो तो आपके सामने ढेर सारी वीडियोस आ जाती है। तो जब आप उन वीडियोस को प्ले करते हो तो उनमें आपको बताया जाता है कि कैसे हम free website बना सकते हैं, लेकिन उनमें आपको ये बताया जाता है कि आपको dot T K, dot G A, dot M L इस तरह के डोमेन के साथ आपको एक free website बनाने को वो बताते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको YouTube की और वीडियोस की तरह बताने वाला नहीं हूँ। YouTube की और वीडियोस में आपको बताया जाता है फ्री नॉम डॉट कॉम से आपको dot T K, dot G A, dot M L के डोमेन को लेने का और किसी भी फ्री प्रोवाइडिंग होस्टिंग प्रोवाइडर्स की तरफ से एक होस्टिंग को लेकर आपको डॉट टी के वाले वेबसाइट, डॉट एम एल वाले वेबसाइट बनाना आपको बताया जाता है। लेकिन दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा dot com, dot net, dot O R G, dot in इस तरह के डोमेन्स के साथ आप कैसे free hosting, free professional domain के साथ अपना एक फ्री का वेबसाइट आप बना सकते हो। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं और कैसे डॉट कॉम वाले डोमेन के साथ हम एक वेबसाइट बनाते हैं वो देख लेते हैं। तो गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आ गए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगती है तो आप इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने ब्राउजर में आ जाना है और ब्राउजर में आने के बाद यू आर एल में आपको टाइप करना है माई राह डॉट I ओ। आप यहाँ पर देख सकते हो माई राह डॉट कॉम आपको टाइप करके एंटर कर देना है। तो माई राह डॉट I ओ एक ऐसा वेबसाइट है जो कि आपको फ्री में वेबसाइट्स प्रोवाइड करता है। जी हाँ, free domain के साथ, free hosting के साथ, फ्री ईमेल के साथ ये आपको एक प्रोफेशनल वेबसाइट फ्री में प्रोवाइड करते हैं। और ये जो डोमेन आपको प्रोवाइड करते हैं वो डोमेन होती है dot com, dot in, dot net, dot O R G. ऐसे वाले डोमेन के साथ आपको ये एक वेबसाइट फ्री में प्रोवाइड करते हैं। लेकिन ये जो वेबसाइट ये प्रोवाइड करते हैं ये कुछ समय के लिए फ्री होती है, उसके बाद आपको थोड़ा सा अमाउंट इन्हें पे करना होगा। तो ये कितने समय के लिए आपको फ्री में वेबसाइट प्रोवाइड करते हैं ये आपको आगे वीडियो में पता चलेगा। तो आप यहाँ पर देखिए, आप आ गए हो Myraah website पर। तो आप यहाँ पर देख सकते हो create a free website for free. तो आपको सिंपली यहाँ पर अपना डोमेन रजिस्टर करना होगा। फॉर एग्जाम्पल आपको जो भी डोमेन चाहिए आपको यहाँ पर एंटर करना है। तो चलिए मैं एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पर से मेरे चैनल का नेम ही सर्च कर लेता हूँ, stay smart Y T. Stay smart Y T मैंने यहाँ पर टाइप किया है। तो अगर आपका ये डोमेन अवेलेबल होगा तो यहाँ पर सर्च होकर आ जाता है आपका डोमेन अवेलेबल है या नहीं। तो आप यहाँ पर देख सकते हो stay smart Y T dot com ये अवेलेबल है। तो मुझे सिंपली यहाँ पर से सेलेक्ट एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है और जैसे ही मैं सेलेक्ट एंड कंटिन्यू पर क्लिक करता हूँ आपके सामने कुछ इस तरह का यहाँ पर इंटरफेरेंस आ जाता है। तो आपको सिंपली यहाँ पर से प्रोसीड पर क्लिक करके आपको प्रोसीड कर देना है।
तो आप जैसा ही प्रोसीड पर क्लिक करते हो तो आप आ गए हो रजिस्टर पेज पर। तो यहाँ पर देखिए register to create your free website. तो यहाँ पर से आपको रजिस्टर कर लेना होगा। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पर से रजिस्टर कर लेता हूँ और सारी डिटेल्स फिल कर देने के बाद सिंपली रजिस्टर पर क्लिक कर दीजिए। और रजिस्टर पर क्लिक कर देने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल। और सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद आप देखिए यहाँ पर आपके सामने एक ट्यूटोरियल आ गया है। हमें इसे नहीं देखना है, आप इस वीडियो को पूरा देखिए, बस आप समझ जाओगे। तो इसे यहाँ पर से हम कट कर देते हैं। और यहाँ पर देखिए ब्रांडिंग इंफॉर्मेशन, तो यहाँ पर आपका जो भी वेबसाइट नेम होगा वो आपको यहाँ पर एंटर करना है। तो मैं यहाँ पर से अपने वेबसाइट का नेम एंटर कर देता हूँ। और यहाँ पर देखिए आप अपलोड लोगो ऑप्शनल है, यहाँ पर से आप अपलोड लोगो पर क्लिक करके आप कोई भी लोगो अगर अपने वेबसाइट का लगाना चाहते हो तो आप लगा सकते हो। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ से कुछ भी सेलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। और वहां पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो इंडस्ट्री टाइप, यानी कि किस तरह का वेबसाइट आप बनाना चाहते हो। तो यहाँ पर देखिए बहुत सारी कैटेगरीज है, तो आप यहाँ पर से कुछ भी सेलेक्ट कर लीजिए। मैं यहाँ पर से आपको दिखाने के लिए चलिए कुछ भी एक सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर देना है। तो नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो बिजनेस टाइप, तो अपने वेबसाइट का आप यहाँ पर से बिजनेस टाइप दे दीजिए। तो मैं यहाँ पर से कुछ भी सेलेक्ट कर लेता हूँ। और उसके बाद यहाँ पर आपको अपने कॉन्टैक्ट डिटेल्स दे देनी है, आपको अपना ईमेल एंटर कर देना है और यहाँ पर से आपको अपना मोबाइल नंबर भी एंटर कर देना है। डिटेल्स एंटर कर देने के बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर देना है। तो आप जैसे ही नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हो pages, select pages you want to include in your website. तो यहाँ पर से ये बोल रहा है कि जो भी पेजेस आपको चाहिए वो यहाँ पर से आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो हमें यहाँ पर से अपने वेबसाइट के पेजेस को सेलेक्ट करना है। हमें कौन कौन से पेजेस चाहिए वो हमें यहाँ पर से सेलेक्ट करना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो हमें चाहिए अबाउट सर्विस, हमें चाहिए हमें चाहिए कॉन्टैक्ट, हमें ये टेस्टिमोनियल नहीं चाहिए। तो आप यहाँ पर से इस तरह से रीअरेंज यहाँ पर कर सकते हो। हमें चाहिए पोर्टफोलियो, तो हम यहाँ पर रख सकते हैं। तो आप अपने हिसाब से जो भी पेजेस आपको चाहिए वो इस तरह से रीअरेंज कर लीजिए और करने के बाद यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप पर आप क्लिक कर दीजिए। तो आप जैसा ही नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हो आपके सामने कुछ थीम्स आ चुके हैं। तो आप यहाँ पर से कोई भी एक थीम को सिंपली सेलेक्ट कर सकते हो, या अगर आपके पास कोई वेबसाइट है या किसी वेबसाइट की तरह आप थीम अपने वेबसाइट पर लगाना चाहते हो तो सिंपली यहाँ पर उस वेबसाइट का यू आर एल आप यहाँ पर एंटर कर दीजिए और उस वेबसाइट से रिलेटेड थीम, मतलब उस वेबसाइट पर जो थीम होगी यहाँ पर आपके वेबसाइट पर वो लग जाएगी। तो फिलहाल के लिए मैं यहाँ पर से इस वाले थीम को सेलेक्ट कर लेता हूँ। और सेलेक्ट कर लेने के बाद नेक्स्ट स्टेप पर आप क्लिक कर दीजिए। तो जैसे ही आप नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करते हो तो आप यहाँ पर देख सकते हो कुछ इस तरह का वेबसाइट जो है वो मेरा बनने वाला है। तो मैंने जो थीम सेलेक्ट की है वो कुछ इस तरह की है। तो यहाँ पर मेरा वेबसाइट कुछ इस तरह का बनेगा। तो आप पर डिपेंड करता है जिस तरह की आप थीम सेलेक्ट करोगे उस तरह का वेबसाइट का लुक आपको मिलेगा। तो थीम के हिसाब से आपको वेबसाइट आपका रेडी मिलता है। तो आपको यहाँ पर एडिट now पर क्लिक करना है और जैसे ही आप एडिट now पर क्लिक करते हो तो आप आ जाओगे अपने वेबसाइट के एडिटिंग सेक्शन में। तो यहाँ पर फिर से एक ट्यूटोरियल आ गया है तो हमें नहीं देखना, बस कट कर दें। और उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शंस नजर आ रहे हैं। तो सबसे पहले तो आप यहाँ पर क्लिक कर ले और यहाँ पर क्लिक करके आप यहाँ पर से अपने कॉन्टैक्ट डिटेल्स वगैरह कुछ भी चेंज कर सकते हो, एडिट कर सकते हो। और उसके बाद आप यहाँ पर क्लिक कर लें और यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो। उसके बाद आप यहाँ पर से कुछ इस तरह से सारे टेक्स्ट वगैरह को आप एडिट कर सकते हो। और उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो इमेजेस, तो आप यहाँ पर क्लिक करके आप यहाँ पर से इमेजेस को भी सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो चेंज this image पर क्लिक करके आप अगर कोई अपनी इमेज लगाना चाहते हो तो वो भी आप यहाँ पर लगा सकते हो, या फिर यहाँ पर से लाइब्रेरी में भी आपको कई सारे इमेजेस जो है वो मिल जाते हैं। और उसके बाद देखिए यहाँ पर फेसबुक का जो आइकॉन नजर आ रहा है आपको इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पर आप देख सकते हो सोशल मीडिया के सारे लिंक्स, तो आप जो भी चाहे यहाँ पर से आप लगा सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पर लगाऊंगा अपने यूट्यूब का लिंक, तो आपको यूट्यूब को एनेबल करना है और उसके बाद अपने चैनल वगैरह का यू आर एल आपको यहाँ पर दे देना है। और उसके बाद आप यहाँ पर क्लिक करके अपने वेबसाइट का प्रीव्यू भी आप देख सकते हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ इस तरह का आपका वेबसाइट लग रहा है। तो आप यहाँ पर से सारे वो चेंजेस कर सकते हो। तो आप यहाँ पर देखिए कहाँ पर कहाँ पर कहाँ पर जस्ट अ मिनट, हाँ यहाँ पर आप देख सकते हो एक YouTube का आइकॉन नजर आ रहा है। अभी मैंने YouTube का चैनल लिंक किया था, I mean YouTube link किया था, तो यहाँ पर आप देख सकते हो YouTube का लोगो। तो मैं जैसे ही यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो सीधा मैं आ जाऊंगा अपने YouTube channel पर। तो उसी तरह से आप अपना सारे सोशल मीडिया के लिंक्स आप वहां पर दे सकते हो। और आप यहाँ पर देख सकते हो आप यहाँ पर नीचे आपका सारा वो एड्रेस, आपका ईमेल, आपका मोबाइल नंबर यहाँ पर वो सारा शो कर रहा है। तो यहाँ पर से अच्छे से एडिट करके आप एक अच्छा वेबसाइट बना सकते हो। और सारी एडिटिंग कर देने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो पब्लिश, तो आपको सिंपली पब्लिश पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप पब्लिश पर क्लिक कर देते हो तो आप यहाँ पर देख सकते हो आपका वेबसाइट अभी पब्लिश नहीं हुआ है। तो आपको यहाँ पर इसके टर्म्स एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट करके गो पब्लिश आपको यहाँ पर से कर देना है। तो आप जैसे ही पब्लिश पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर आप देख सकते हो आपके सामने दो प्लान्स आ गए हैं, एक है बेसिक प्लान और एक है प्राइम प्लान। तो आप यहाँ पर देख सकते हो basic plan four month free trial, यानी कि गाइस आप जो वेबसाइट बना रहे हो, जो आपका डोमेन होस्टिंग है, वो यहाँ पर फोर मंथ्स के लिए आपको फ्री में मिलेगा। उसके बाद आपको थोड़ा अमाउंट पे करना होगा।
यहाँ पर आप देख सकते हो फोर मंथ्स हो जाने के बाद four hundred rupees per month. तो हमें ये वाले प्लान को सेलेक्ट कर लेना है। स्टार्ट फ्री ट्रायल पर क्लिक कर दीजिए और बस आपका जो वेबसाइट है वो वेबसाइट आपका ऑनलाइन पब्लिश हो जाएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हो congratulations we have received your request. तो यहाँ पर ये आपको बोल रहा है विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स, यानी कि चौबीस घंटे के अंदर आपका जो वेबसाइट है वो ऑनलाइन पब्लिश हो जाएगा। तो गाइस यहाँ पर आपको फोर मंथ्स के लिए free website मिल रहा है। free hosting free domain के साथ आपको फोर मंथ्स के लिए बिल्कुल free website बना सकते हो आप अपने बिजनेस के लिए, अपने यूट्यूब चैनल के लिए, या फिर अपना कुछ आप फोटोशूट वगैरह करते हो तो अपना पोर्टफोलियो बताने के लिए आप इस वेबसाइट को ट्राई कर सकते हो। अगर फोर मंथ्स तक वर्कआउट हो जाता है तो उसके बाद आप उसे पे करके I mean monthly four hundred rupees देकर आप उसे यूज कर सकते हो। दोस्तों इससे रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट हो, अगर आप जानना चाहते हो इस वेबसाइट पे क्या हम वर्डप्रेस को इंस्टॉल कर सकते हैं, क्या हम इस पर एड्स लगा सकते हैं, क्या हम इसे मोनेटाइज कर सकते हैं, तो दोस्तों अगर इस तरह का कोई भी डाउट अगर आपके मन में है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हो। वैसे मैं अगली वीडियो बनाने वाला हूं इसके ऊपर, क्योंकि इससे रिलेटेड सारे डाउट्स वगैरह मैं करूंगा क्लियर नेक्स्ट वाली वीडियो में। तो दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए आ गए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पर इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस आप लोग को देखने को मिलते रहते हैं। So yeah guys, thanks a lot for watching, bye bye.